हेलो स्टूडेंट, आज बारह जनवरी को सिक्सटी एट BPSC का पीटी का एग्ज़ाम संपन्न हुआ और इसमें आ, कई सारे चेंजेस हमें देखने को मिले। सबसे बड़ा चेंज था नेगेटिव मार्किंग जो वन फोर्थ था। साथ ही साथ क्वेश्चन का जो लेवल था वो भी बहुत अच्छा पूछा गया, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया और कई सारे सब्जेक्ट में अच्छे कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछे गए। साथ ही साथ मैथ के सिर्फ पहले क्या होता था, दस क्वेश्चन मैथ का आता था, बट अभी मैथ के कुछ क्वेश्चन थे और साथ ही साथ कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन पूछे गए, है ना। तो ये काफ़ी सारे बदलाव आए। तो यहाँ पे हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम यहाँ पे आंसर को डिस्कस करेंगे। एग्जैक्ट आंसर अभी दे पाना तो काफ़ी मुश्किल है, बट मैंने ट्राई किया है कि एक्यूरेट मैक्सिमम एक्यूरेसी के साथ आंसर आपको प्रोवाइड करूँ। ये सेट ए का क्वेश्चन है जिसे हम डिस्कस कर रहे हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन था, the phrase equality before law use in article 14 of the Indian constitution has been borrowed from the constitution of. ये इसका आंसर ब्रिटेन होगा। अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ा है, है ना, पॉलिटी के क्वेश्चन काफ़ी अच्छे आए थे, बेसिक क्वेश्चन थे लेकिन कंसेप्चुअल क्वेश्चन थे, तो लक्ष्मीकांत आपको पढ़ने की ज़रूरत है, अच्छे से आपको लक्ष्मीकांत कवर करने की ज़रूरत है। तो ब्रिटेन फर्स्ट का आंसर होगा ए, ब्रिटेन। सेकंड क्वेश्चन था, what was the duration in the making of the Indian constitution. ये भी लक्ष्मीकांत में आपको uh, ये फैक्ट मिल जाएगा। इसका आंसर है सी, सेकंड का आंसर है सी, है ना, two years eleven month and eighteen days. Third question था, the council of ministers in a state is collectively responsible to. तो ये भी आ, आपको लक्ष्मीकांत में ये क्वेश्चन मिल जाएगा, बहुत ही आ, अच्छा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है स्टेट में, वो आ, स्टेट लेजिस्लेचर के प्रति जिम्मेदार होता है। तो यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली होगी और यूनियन में आ, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होता है और स्टेट में लेजिस्लेटिव असेंबली के प्रति जिम्मेदार होता है। थर्ड का आंसर होगा सी। उसी तरह फोर्थ का आंसर होगा बी, वन टू एंड फोर, क्योंकि यहाँ पे जो थर्ड है जुडिशियल पावर का डिसेंट्रलाइजेशन, ये जुडिशियल पावर का डिसेंट्रलाइजेशन यहाँ पे को अगर छोड़ दिया जाए, ऐसा ऑप्शन ही बन रहा है, है ना। फोर तो आ, होगा ही, वन होगा ही डिसीजन मेकिंग पावर, है ना, और वन फोर का अगर कॉम्बिनेशन देखें तो एक ही ऑप्शन है बी, इसे हम ले सकते हैं यहाँ पे, तो फोर्थ का बी होगा। फिफ्थ में अगर देखें तो representation in the Rajya Sabha includes, इसमें दोनों ऑप्शन सही हैं, members indirectly elected by citizen through their representatives, और दूसरा C members nominated by the president of India. B और सी दोनों सही हैं, इसलिए इसका जो आंसर होगा वो डी ऑप्शन होगा। सिक्स क्वेश्चन है, which of the following is concern with the Supreme Court of India. Appellate jurisdiction भी है, ओरिजिनल जुरिडिक्शन भी है और कॉलेजियम सिस्टम भी है, तो इसका ऑप्शन होगा more than one, D option. Seventh में अगर देखें तो minimum age for contesting election to the Panchayati Raj institution how many years according to the seventy third. तो सेवेंटी थर्ड के हिसाब से जो मिनिमम एज है पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में इलेक्शन को कंटेस्ट करने का वो है ए ऑप्शन, यानी ट्वेंटी वन ईयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें तो यहाँ पे एट नंबर क्वेश्चन है, with respect to the consumer dispute redressal at the district level in India which one of the following statement is not correct. तो इसमें जो D option sorry C option है, the district forum entertain the complaints where the values of goods और services does not exceed rupees fifty lakh, ये गलत है क्योंकि फिफ्टी लाख से आ, ये गलत क्वेश्चन आपसे पूछा था कि गलत कौन सा, ये गलत है, है ना। तो फिफ्टी लाख से नीचे वाले का ही कंप्लेन होता है। यहाँ दिया हुआ है कि service does not exceed rupees fifty lakh where the values of goods और services does not exceeds rupees fifty lakh, तो ये सी ऑप्शन इसका गलत है। नाइन्थ जो क्वेश्चन है उसमें पंचायत समिति किस लेवल पे ऑपरेट होता है, तो ब्लॉक लेवल पे, ये इसका ऑप्शन सी होगा। टेंथ का जो आंसर है वो ए हो, होगा क्योंकि आ, पूछा है सबसे पहले कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम कब स्टार्ट हुआ था इंडिया में, आ, मतलब किस फॉर्म में स्टार्ट हुआ था, फर्स्ट प्रोग्राम कौन सा था, तो national extension service first programme था नाइनटीन फिफ्टी थ्री में, तो टेन का ए होगा। एलेवेंथ का अगर देखें तो सेज का क्या ऑब्जेक्टिव है, तो इसमें तीनों ऑब्जेक्टिव हैं, वन टू एंड थ्री, है ना, तो एलेवेंथ का आंसर होगा ए। ट्वेल्थ का अगर देखें तो ट्वेल्थ में जो आंसर होगा वो होगा जो यहाँ पे थोड़ा सा काफ़ी इसमें वेरिएशन आ सकता है आंसर में। अब bpsc इसको क्या डिसाइड करती है, अगर इसका एक आंसर लिया जाए तो वो मेंटेनेंस ऑफ बफर स्टॉक हो सकता है जो कि एग्रीकल्चर मार्केटिंग का पार्ट है, बट अगर इसको अगर बहुत ही अच्छे से एनालाइज किया जाए तो इसमें कोई भी ऑप्शन मार्केट एग्रीकल्चर मार्केटिंग को इम्प्रूव करने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा पॉलिसी नहीं लाई गई है, है ना, ये उस पॉलिसी का पार्ट नहीं है, तो इसमें ई ऑप्शन होना चाहिए, नन ऑफ दिस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which committee suggested the enactment of the competition act 2002, तो ये uh, इसमें जो राइट ऑप्शन है वो है बी, थर्टीन का बी। फोर्टीन में अगर देखें तो इसको आप जब मैच करेंगे तो ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है, फोर्टीन का ए। फिफ्टीन में ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, वैसे तो आप अगर चेक करेंगे तो एट्थ फाइव ईयर प्लान में आ, ये ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का कंसेप्ट आया था और उस पर फोकस किया गया था फिफ्थ में पॉवर्टी एलिवेशन का था तो वहाँ भी थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन अगर एग्जैक्ट अगर देखा जाए तो एट फाइव ईयर प्लान, तो इसका ऑप्शन ई होना चाहिए। फिफ्टीन का ई ऑप्शन होगा। सिक्सटीन की बात करें तो जो अभी सितंबर 2022 का डेटा आपको बताना है कि एफडीआई में कौन हाईएस्ट है, तो महाराष्ट्र है, तो इसमें भी ई ऑप्शन होना चाहिए। सेवनटीन में अगर देखें तो सेवनटीन का बी बी आंसर होगा 1992 से 1993 यूनियन बजट। उसके बाद अगर हम बात करें goals of five year plans, तो यहाँ पे थोड़ा सा वेरिएशन हो सकता है आंसर का, bpsc अब उसको क्या मानती है, क्योंकि जो फोर्थ ऑप्शन है वो तीनों एबीसी में फोर्थ है। फोर्थ है लिटरेचर। लिटरेचर तो फोकस नहीं होना चाहिए फाइव ईयर प्लान का। देखिए इसका आंसर ई हो सकता है, अगर लिटरेचर को कंसीडर करता है तो इसका आंसर ए होगा। Which organisation carries out the survey for determine the poverty line, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, N S S O, A option. Nineteen का जो आंसर होगा वो ए ऑप्शन होगा। ट्वेंटी की अगर बात करें तो ट्वेंटी को स्टार मार्क करके लिख लें, अभी इसका आंसर मुझे नहीं पता चल पाया है, है ना, ट्वेंटी में। Twenty one, twenty one question अगर देखें तो एट what percentage है Bihar registered the lowest female workforce participation rate for the year two thousand twenty से ट्वेंटी ट्वेंटी टू। ये सिक्स परसेंट रूरल एरिया में है और eight point one percent urban area में है, तो ऑप्शन बी सही होगा इसका। The maximum number of tax industry in which district, ये आंसर नहीं मिल पाया अभी, पता नहीं चल पाया है, इसको स्टार मार्क कर लें। तेईस नंबर में है कि दो हज़ार पंद्रह सोलह में जो नेशनल फैमिली सर्वे फाइव के द्वारा जो डेटा रिलीज हुआ उसके तहत जो सेक्स रेशियो था पंद्रह सोलह में वो, वो कितना था और उस इंक्रीज होकर दो हज़ार बीस बाईस में कितना हुआ, तो ये ए ऑप्शन यहाँ पे सही है। वन जीरो सिक्स टू से वन जीरो नाइन जीरो ये चेंज हुआ, तो ए ऑप्शन होगा इसका answer. According to Bihar economic survey इक्कीस बाईस, what was the rate of growth of gross state domestic product of Bihar in दो हज़ार बीस इक्कीस, ये यहाँ पे नाइन पॉइंट एट परसेंट ग्रोथ हुआ था, तो यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है, तो ये ऑप्शन आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो ट्वेंटी फोर का ये होगा answer. Which of the following is correct for Bihar economy, the growth rate is one of the lowest in India, ये गलत है। Bihar produces mostly primary good, ये सही है। The occupational structure of the economy is stagnant from above, ये भी गलत है, तो बी ऑप्शन इसका सही है, ट्वेंटी फाइव का बी। ट्वेंटी सिक्स की बात करें तो ट्वेंटी सिक्स में Swadeshi and boycott were adopted as the method of struggle for the first time during the partition of Bengal, तो ट्वेंटी सिक्स का बी ऑप्शन सही है।
ट्वेंटी सेवन में ये भी आसान है, नाइनटीन हंड्रेड सिक्स में जो कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे वो दादा भाई नौरोजी थे और उन्होंने ही स्वराज फ्लैग को अनफ्लर्ड किया था, तो बी ऑप्शन है। ट्वेंटी एट में आ, देखें तो ये जो आ, जो प्रिंसली रूलर थे उनके द्वारा जो मूवमेंट चलाया गया था वो था प्रजामंडल मूवमेंट, है ना, तो बी ऑप्शन सही है ट्वेंटी एट का बी। ट्वेंटी नाइन में अगर देखें तो ट्वेंटी नाइन में सी ऑप्शन गलत है, पूछ रहा है नॉट करेक्ट, तो इसमें गलत ऑप्शन सी है, सी आंसर होगा क्योंकि नाइनटीन ट्वेंटी टू में इन्हें सेडिशन के चार्ज में इन्हें जेल भेजा गया गया था। यहाँ पे क्या है ट्वेंटी वन, तो ये गलत ऑप्शन है सी, बाकी सारे आ, सही हैं। उसके बाद थर्टी में है अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा लिखी गई कौन सी जर्नल थी, अल हिलाल थी, है ना, तो बी ऑप्शन है थर्टी का। थर्टी वन में नाइनटीन सेंचुरी में नेशनलिज्म की भावना जगाने के लिए हिस्ट्री को कैसे यूज किया गया, कैसे हिस्ट्री के स्टडी को यूज किया गया, तो ए ऑप्शन इसका सबसे सटीक आंसर है थर्टी वन का ए। थर्टी टू की बात करें अगर आ, तो इसमें अगर देखें आप तो इसमें थर्टी टू में सी ऑप्शन सही है, क्योंकि जो इसमें पूछ रहा है कि नॉट करेक्ट है ना, नॉट करेक्ट की बात हो रही है तो थर्ड सिर्फ करेक्ट है, बाकी वन तो एकदम गलत है, है ना, तो वन गलत है तो वन ऑप्शन को अगर हटाएंगे आप तो वन तो गलत है ही, साथ ही साथ टू भी गलत है क्योंकि थ्री सिर्फ सही है, तो ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, तो इसका आंसर होगा सी, थर्टी टू का सी। थर्टी थ्री में अगर देखें तो इसमें आंसर होगा बाबा रामचंद्र। थर्टी फोर में अगर देखें आप ऑल इंडिया हरिजन संघ, तो महात्मा गांधी ने, यानी थर्टी फोर का बी। थर्टी फाइव का आंसर होगा जून नाइनटीन फोर्टी एट, एटली ने अनाउंस किया था नाइनटीन कि जून नाइनटीन फोर्टी एट में इंडिया को वो इंडिपेंडेंट कर देगा। Who establish Swaraj Dal in Bihar, Shri Krishna Singh, A option होगा थर्टी सिक्स का ए। थर्टी सेवन की बात करें तो ई ऑप्शन होना चाहिए क्योंकि इसमें कोई भी मूवमेंट नहीं है, चौकीदारी मूवमेंट हुआ था साल्ट सत्याग्रह के टाइम में बिहार में, तो ई ऑप्शन होगा। थर्टी एट में अगर बात करें तो for the release of political prisoner, यानी option B is the right answer, इसके लिए श्री कृष्ण ने रिजाइन किया था। थर्टी नाइन में अगर देखें चंपारण सत्याग्रह में आ, आ, कौन इनका लाइफ को बचाया था, तो इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, तो इसका आंसर नहीं अभी मुझे आ, पता चल पाया है। Who led cultivators in Bihar during the non cooperation movement, non cooperation movement में जो कल्टीवेटर है उसको लीड किसने किया था, स्वामी विद्यानंद ने। फोर्टी वन की बात करें तो in same time the area to the south of the Ganga was known as, अगर चोला इसे बोल सकते हैं, चोला इसका आंसर होगा B option. When did use of iron begin in India, Indian subcontinent one thousand B C में स्टार्ट हुआ था, तो वन थाउजेंड और दो दो हज़ार इधर, तो थ्री थाउजेंड ईयर एगो होना चाहिए, तो ये ऑप्शन होगा। सुद सुदर्शन लेक को किसने रिपेयर करवाया, ये काफ़ी फेमस क्वेश्चन था, तो फोर्टी थ्री का बी रुद्रदमन।
The temple of Deoghar near Jhansi, ये टेंपल गुप्ता काल में जो नागरा स्टाइल का टेंपल है, गुप्ता काल में इसको बिल्ड किया गया था। फोर्टी फोर का ए ऑप्शन होगा सही। फोर्टी फाइव का बी ऑप्शन गलत है, नॉट करेक्ट पूछ रहे हैं, क्योंकि जो सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था वो अकबर और हेमू के बीच में हुआ था, बैरम खान और हेमू के बीच में युद्ध ये लड़ा गया 1556 में। तो बी ऑप्शन नॉट करेक्ट है और यही फोर्टी फाइव का बी होगा। ड्यूरिंग द दिल्ली सल्तनत मुकद्दम एंड चौधरी किसको बोला जाता था? विजय विलेज हेडमैन को बोला जाता था। फोर्टी फोर्टी सिक्स का सी। तबाकत अकबरी लिखा गया था निज़ामुद्दीन अहमद के द्वारा, तो फोर्टी सेवन का ए ऑप्शन होगा। फोर्टी एट का कृष्णदेव राय होगा, है ना, फोर्टी एट का सी होगा। फोर्टी नाइन का पटना मेंस कॉलेज किसके द्वारा फाउंड किया गया था? Sister of the apostolic Carmel के द्वारा, तो सी ऑप्शन होगा। फिफ्टी की अगर बात करें तो रेड क्लिफ, रेड क्लिफ जो है वो इंडिया पाकिस्तान का बाउंड्री इन्होंने ही डिसाइड किया था, तो सी ऑप्शन। फिफ्टी वन में आ, का राइट ऑप्शन है बी, हॉल्ट मैकेंजी, इन्होंने ही बंगाल में महलवारी सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था। फिफ्टी टू की बात करें अगर तो विनोबा भावे ने कहाँ से स्टार्ट किया था? पावनार महाराष्ट्र से, तो फिफ्टी टू का बी आंसर होगा। The Congress took a critical stand over the Montford reform in nineteen eight, और इसके कारण जो ओल्ड मॉडरेट थे उन्होंने एक नई पार्टी स्टार्ट की थी, नई पार्टी का फॉर्मेशन हुआ था uh, जिस जिसका नाम था इंडियन नेशनल लिबरल फेडरेशन। तो 53 का राइट ऑप्शन होगा सी। 54 की अगर बात करें तो इसका राइट आंसर होगा बी, टू ओनली, क्योंकि वन गलत है नेशनल गवर्नमेंट, और to work out the details of Jinnah demand for Pakistan, क्योंकि कैबिनेट मिशन ने पाकिस्तान की कोई बात नहीं की थी, तो थर्ड ऑप्शन गलत होगा। तो थर्ड को अगर काटेंगे तो दो ऑप्शन सिर्फ आपको सही दिख रहा है यहाँ पे। 55 का जो राइट आंसर है वो है शेर खान, शेर शाह सूरी के बारे में बात हो रही है, उसी के साथ हुमायूं की युद्ध हुई थी, है ना। 56 यानी ए ऑप्शन 55 में है। 56 की बात करें द विक्रमशिला यूनिवर्सिटी, ये धर्मपाल ने बनवाया था। 57 की बात करें तो इसका राइट आंसर होना चाहिए Sefton, sir James David Sefton, यानी ए ऑप्शन 57 का ए। 58 की बात करें तो ये राइट ऑप्शन इसका सी है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। 59 की बात करें तो जो ओल्डेस्ट चर्च है बिहार में वो है पादरी की हवेली, यानी सी ऑप्शन, 59 का सी। 60 में जो है कुमुद लाल गांगुली, अशोक कुमार का नाम था, और ये बिहार के भागलपुर में इनका जन्म हुआ था, तो ये भी ऑप्शन इसका सही है, सिक्सटी का भी। सिक्सटी वन में जो है ये ये आयुष में आयुष मंत्रालय ने स्टार्ट किया है।
सी ऑप्शन है। और सिक्सटी टू का राइट आंसर नहीं मिल पाया है अभी। सिक्सटी थ्री भी थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन है है ना। सिक्सटी फिफ्थ की बात करें तो सिक्सटी फिफ्थ में डोनी पोलो एयरपोर्ट जो है वो ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में स्टार्ट किया गया है। सिक्सटी सिक्स में जो राइट आंसर है वो हिमालय याक होगा, ए ऑप्शन सही है। सिक्सटी सेवन में फर्स्ट फ्लोटिंग जो फाइनेंशियल लिटरेसी कैंप ऑर्गेनाइज किया गया था वो श्रीनगर में डल लेक पे, है ना, तो ये इसका राइट आंसर है ए, सिक्सटी सेवन का ए। सिक्सटी एट का जो राइट आंसर है वो है गुवाहाटी, है ना। परम कामरूप एक सुपर कंप्यूटर है जो आई टी गुवाहाटी के द्वारा इसको बनाया गया है, फैसिलिटी दी गई है। सिक्सटी नाइन में जो राइट आंसर है वो सुखना लेक है चंडीगढ़ में, वहाँ पे ये एट्टी एयरक्राफ्ट को डिस्प्ले किया गया था। सिक्सटी नाइन का होगा सी। सेवेंटी में जो पोषण अभियान जो माह है वो सितंबर माह को मनाया जाता है, तो सेवेंटी का राइट ऑप्शन है बी। सेवेंटी वन की बात करें तो ये मेन मेंग टियन होगा, मेंग चियन टियन, ये चाइना का जो टियांगोंग स्पेस स्टेशन उसका लास्ट जो रिसेंटली लॉन्च फाइनल मॉड्यूल है, ये ऑप्शन सी होगा इसका। सेवेंटी टू की बात करें तो मोना लोआ, ये रिसेंटली इसमें वर्ल्ड लार्जेस्ट वोल्केनो इरप्ट हुआ था और थर्टी एट साल बाद, अड़तीस साल बाद। और 2022 बुकर प्राइज़ की बात करें तो seven moons of Maali Almeida इस पर इसको दिया गया है और इसके राइटर हैं सेहान करुण करुणा तिल तिलक, ये सी ऑप्शन सेवेंटी थ्री का सी होगा। सेवेंटी फोर का अगर हम देखें तो वर्ल्ड स्पेस वीक 2022 का थीम है स्पेस एंड सस्टेनेबिलिटी। 75 की बात करें तो अभी आपने न्यूज़ में सुना होगा कि न्यूक्लियर फ्यूजन जो फर्स्ट ब्रिटेन ने इसको किया है और ब्रिटेन का जो लेबोरेटरी है वो लॉरेंस लिवरमोर नेशनल लेबोरेटरी है ना, ए ऑप्शन सही होगा। 76 में <clears throat> जो वर्ड है वो है परमा क्राइसिस। परमा क्राइसिस जो वर्ड है वो कॉलिंस के द्वारा world of the word of the year decide किया गया है। सेवेंटी सेवन की बात करें तो इसका थोड़ा सा यहाँ पे डाउट है मुझे। सेवेंटी एट में अगर देखें तो इसका राइट आंसर है जापान, है ना। निहोन्सू जो है इसको जीआई टैग दिया गया है, जापान ने अप्लाई किया था इसके लिए। और एट्टी की बात करें तो एट्टी का जो राइट ऑप्शन है ऑप्टिमस। एट्टी वन में है दिलवारपुर दरभंगा ए ऑप्शन। एट्टी टू में है शिवहर ए ऑप्शन। एट्टी थ्री का सी ऑप्शन। फिफ्टी टू, एट्टी फोर में cricket. Eighty five Mithila makhana C option. Eighty six Mahabodhi temple complex Bodh Gaya B option. Eighty seven ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है तो 88 88 में ये लॉन्च हुआ था राजगीर से, बी ऑप्शन। 88 में बी ऑप्शन राजगीर से लॉन्च हुआ था। 89 बीसीसीआई ने ऐसा एक बनाया है कि मेल और फीमेल दोनों प्लेयर को सेम पे किया जाएगा, तो बी ऑप्शन। 90 का देखें अगर तो 90 में ए ऑप्शन सही है, 11.3, 5.15.3। 91 की अगर बात करें तो काबुल रिवर है, है ना, जो मिलती है इंडस से, अफगानिस्तान की तरफ से। 92 में जो राइट आंसर है वो ए, ए ऑप्शन है, प्रोजेक्ट टाइगर। 93 में जो राइट आंसर है वो its average height is 13 kilometre, है ना, क्योंकि बाकी जो ऑप्शन है वो गलत है, एक ही ट्रू है, C option. The southern continent broken from Pangaea is called Gondwana land, 94 का बी। 95, 95 का राइट आंसर है the north pole and the south pole. 96 का राइट आंसर है ए, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। 97 का राइट आंसर है Gulf of Mannar biosphere reserve, A option. 98 का है सी डब्ल्यू जी, है ना, जो यही बिहार और यूपी का क्लाइमेट है कोपेन के हिसाब से। 99 का राइट आंसर है 12 नॉटिकल माइल्स, इसको टेरिटोरियल लिमिट कहते हैं। 100 का राइट आंसर है आ, दामोदर वैली में ये पाया जाता है कुल, महानदी वैली में भी पाया जाता है, तो डी ऑप्शन होगा। वन हंड्रेड वन का जो ऑप्शन है वो इसमें भी डी होगा, मोर देन वन ट्रू, क्योंकि महाराष्ट्र अभी इमर्ज हुआ है शुगर प्रोड्यूसर कंट्री में और ये वेट लूजिंग इंडस्ट्री है, तो एक से ज़्यादा सही है तो डी ऑप्शन सही होगा। 102 में आ, इसको मैंगो सावर कहा जाता है केरला में, है ना, जो प्री मानसून सावर होता है। एक सौ थर्ड का जो राइट आंसर है मैंगो सावर, यानी सी ऑप्शन सही होगा 102 का। 103 में जो राइट आंसर है वो more than one of the above, क्योंकि यहाँ पे देखिए लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन भी होगा और रिफ्लेक्टेड सोलर रेडिएशन भी हो सकता है, लेकिन आयोग पे है ये सिर्फ सी को भी आंसर मान सकता है। 104 का जो राइट आंसर है वो झारखंड होना चाहिए, एट स्टेट से ये टच करता है। The following is the last railway station, ये कहलगांव रेलवे स्टेशन होना चाहिए आंसर। 106 में जो राइट आंसर है वो है 1 एंड 3, ये गलत है। 1 1 2 एंड 3 भी, 1 2 एंड 3 तीनों होना चाहिए। वन टू एंड थ्री तीनों ऑप्शन होने चाहिए, तो यहाँ पे नन ऑफ द एबव होगा, यानी ई ऑप्शन। 107 में मोहना एंड लीलाजन रिवर मिलकर फल्गु रिवर बनाती है, तो सी ऑप्शन। 108 में ठाकुरगंज है ना, यहाँ पे सबसे पहले टी गार्डन बनाया गया था बिहार में, तो ए ऑप्शन 108 का ए, किशनगंज में है ये ठाकुरगंज। 109 का जो राइट ऑप्शन है ए होगा, मधेपुरा में सबसे ज़्यादा डिकेडल ग्रोथ था। 110 का जो राइट आंसर है सीरियल बेड बेस्ड इंडस्ट्री।
जेब्रा वन हंड्रेड इलेवन का जो राइट आंसर है वो A zebra of black strips. One hundred twelve का जो राइट आंसर है एम्पलीट्यूड ऑफ साइंस। वन हंड्रेड थर्टीन का जो राइट आंसर है फोटोडायोड। वन हंड्रेड फोर्टीन का जो राइट आंसर है rolling friction, C option. One hundred fifteen में C option decrease the rate of change of momentum. Which among the following positively charge particle alpha rays, B option. One hundred seventeen का जो राइट आंसर है वो है ए ऑप्शन। वन हंड्रेड एटीन में अगर देखें तो फ्रिक्शनल फोर्स जो है वो काइनेटिक एनर्जी वहाँ पे हीट एनर्जी में कन्वर्ट होती है क्योंकि गर्म हो जाता है। वन हंड्रेड नाइनटीन में है bend towards left side, B option. One hundred twenty का है एम्पलीट्यूड ऑफ साउंड। वन हंड्रेड ट्वेंटी one में है केरोसिन क्योंकि ये लिक्विड फॉर्म में है, है ना, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन का बी। वन हंड्रेड ट्वेंटी टू का ए ऑप्शन है L two O three and Z N O. One hundred twenty three का है मोर देन क्योंकि methane, carbon dioxide, nitrous oxide ये सारे ग्रीन हाउस गैस है। वन हंड्रेड फोर्टीन की बात करें तो सी ओ टू गैस रिलीज होती है यहाँ से। वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव में जो राइट आंसर है वो ऑक्सैलिक एसिड है। और उसके बाद वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स में है आ, आंसर बेस होगा इसका बी ऑप्शन, क्योंकि ये रेड लिटमस को ब्लू करता है बेस। वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन में विनेगर होगा सी ऑप्शन। वन हंड्रेड ट्वेंटी एट में आ, ये इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो सी ऑप्शन होना चाहिए वन हंड्रेड ट्वेंटी एट का। तो वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन में ऑड वन में राइपनिंग ऑफ फ्रूट होना चाहिए सी ऑप्शन, क्योंकि सेटिंग ऑफ सीमेंट भी एक्सोथर्मिक है, हीट प्रोड्यू हीट रिलीज होता है। बर्निंग ऑफ कोल भी एक्सोथर्मिक है, हीट रिलीज होता है। राइपनिंग ऑफ फ्रूट एंडोथर्मिक है, ये हीट एब्जॉर्ब करता है। वन हंड्रेड थर्टी में जो राइट ऑप्शन होना चाहिए ई ऑप्शन होना चाहिए, है ना, क्योंकि तीनों ही गलत हैं। वन हंड्रेड थर्टी वन में प्रोटीन कंपोजिशन ऑफ सेल के कारण स्टोमाटा ओपन होता है, ए ऑप्शन सही होना चाहिए। वन हंड्रेड थर्टी टू में रेड एंड ब्लू कलर को एब्जॉर्ब करता है क्लोरोफिल। वन हंड्रेड थर्टी थ्री में ए ऑप्शन सही है। वन हंड्रेड थर्टी फोर में आ, जो ई ऑप्शन सही होगा क्योंकि इसमें आ, जो फिनोमेना है कैपिलरी एक्शन के द्वारा ये वाटर ऊपर जाता है। वन हंड्रेड थर्टी फाइव में presence of both DNA and RNA इसके कारण होता है। वन हंड्रेड थर्टी सिक्स में कार्टिलेज को कहते हैं। वन हंड्रेड थर्टी सेवन में algae and fungus. One thirty eight में आ, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। वन थर्टी नाइन लिम्फोसाइट्स इसके द्वारा इम्यूनिटी ऑफ बॉडी का ये सेल होता है। वन फोर्टी में अगर देखें तो इसमें muscle can only push the bone, C option होना चाहिए। वन फोर्टी वन का आ, अभी आ, बाद में आंसर मैं बताऊंगा आपको। वन फोर्टी टू में सी ऑप्शन सही है। वन फोर्टी थ्री में आ, जो राइट आंसर है वो थ्री नाइन्टी सिक्स है। वन फोर्टी फोर का जो राइट आंसर है बी ऑप्शन है। वन फोर्टी फाइव का ए ऑप्शन सही है। वन फोर्टी सिक्स में डी ऑप्शन सही है। वन फोर्टी सेवन में आ, <clears throat> ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। वन फोर्टी एट में जो राइट आंसर है वो सी है। वन फोर्टी नाइन में और one forty one forty nine और वन फोर्टी बाद में हम लोग सॉल्व करेंगे, है ना। तो this is all about the answer keys, है ना। ये uh, मैंने ट्राई किया है कि ऑथेंटिक आंसर की आपको मिले। आगे हो सकता है इसमें कुछ सुधार भी हो, लेकिन ट्राई किया है मैंने कि uh, जो मैक्सिमम जो ऑथेंटिसिटी ऑथेंटिसिटी हो इसमें, है ना, इसी रेंज में आपके आंसर रहेंगे, है ना। Okay, thank you.